नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Virendra study IQ GK पर। फ्रेंड्स, आज आपके लेकर आया हूँ geography gk के मोस्ट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। अगर आप किसी में प्रिपरेशन कर रहे हो ssc, upsc, railway, NDA, cds, AFCAT या फिर कोई भी स्टेट एग्जाम, सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट, आपके सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सटली आने वाले एग्जाम में मेरी ही वीडियो से मिलेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। फ्रेंड, आपको हर क्वेश्चन के चार ऑप्शन दिए जाएंगे। अगर आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन आंसर पहले से आता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताना। तो स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, dash is an example of intrusive igneous rock. Option R shale, option B sandstone, option C granite and option D none of these. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, यानी कि granite is an example of intrusive igneous rock. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड, बेसिकली यहाँ से रॉक से रिलेटेड और भी क्वेश्चन बन जाते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो बाथोलिथिक या फिर लाकोलिथिक जो रॉक्स होती हैं वो कौन सी टाइप की रॉक होती हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? इग्नियस रॉक। अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो बेसाल्ट है या फिर एंडीसाइट है या फिर रियोलाइट है वो किस टाइप के रॉक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? इग्नियस रॉक। अगर हम बात करें सेडिमेंट्री रॉक्स की, तो इनके जो एग्जाम्पल होते हैं तो बेसिकली इसमें आ जाएगा sandstone, limestone and shale are the example of sedimentary rock. अगर हम बात करें मेटामॉर्फिक रॉक की, तो इनमें जो आते हैं बेसिकली वो आते हैं slate, quartzite, gneisses, marble, schist and anthracite. ये सारे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लेते हैं, the largest amount of fresh water of our planet is present in the form of option R lake and river, option B ground water, option C pond and well and option D polar ice and glacier. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, यानी कि polar ice and the glacier. The large amount of fresh water of our planet is present in polar ice and glacier. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड, स्टार्टिंग में कुछ क्वेश्चन इजी लेवल के होंगे, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे तो वैसे वैसे क्वेश्चन का जो लेवल है वो इंक्रीज होता चला जाएगा। तो आपने वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। नेक्स्ट लेते हैं, the glacial lake Itasca is a source of which river? Option R Missouri, option B Mississippi, option C Rio Grande and option D Red River. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, यानी कि मिसिसिपी रिवर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, which of the following is called the gateway to the Pacific? Option R Suez Canal, option B Panama Canal, option C Bering Sea and option D Gulf of Alaska. Friends, question basically ये पूछा गया था कि इनमें से किसको गेटवे ऑफ पैसिफिक बोला जाता है। आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, option R Suez Canal, option B Panama Canal, option C Bering Sea and option D Gulf of Alaska. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, यानी कि Panama Canal is also called gateway to Pacific. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, The world highest waterfall is in option are in which in which country? Option are Brazil, option B USA, option C Venezuela and option D Zambia. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि Venezuela. The world highest waterfall is in Venezuela country. अगर हम बात करें कि जो वर्ल्ड का हाईएस्ट वाटरफॉल है ना उसका नाम क्या है, तो आंसर क्या हो जाएगा? साल्टो एंजल फॉल। इसको भी याद रखिए, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट लेते हैं, Which river cross the equator twice? Option are Amazon, option B Nile, option C Congo and option D Orinoco. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि Congo river crosses the equator twice, यानी कि जो इक्वेटर है ना फ्रेंड उसको दो बार कट कौन सी रिवर करती है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि कॉन्गो रिवर। अगर हम बात करें, एक क्वेश्चन बेसिकली यहाँ पर और भी बन जाता है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि ऐसी कौन सी रिवर है जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार कट करती है, तो आंसर क्या हो जाएगा? माही रिवर। दोनों क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स आपके लिए मैंने सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सेकंड वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। मैं आपको इस चैनल पे हमेशा ही क्वालिटी ज्ञान दिया जाता है जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है। आपके लिए मैंने ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट डाल रखा है जीके से रिलेटेड जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है। तो फ्रेंड वो सारी वीडियोस आप एग्जाम से पहले ज़रूर देख लेना। और फ्रेंड आपको मैं इस वीडियो में 50 प्लस क्वेश्चन कराऊंगा geography gk के, तो अगर तो फ्रेंड आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और फ्रेंड ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लेते हैं, the strait connecting Arabian Sea and Bay of Bengal is Bering Strait, option B Dover Strait, option C Palk Strait and option D Formosa Strait. Friends question basically पूछा गया था कि इनमें से ऐसा कौन सा स्ट्रेट है जो कि अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल को कनेक्ट करता है। चार ऑप्शन दिए गए थे, option है Bering Strait, option B Dover Strait, option C Palk Strait and option D Formosa Strait. Answer is option C यानी कि Palk Strait connecting Arabian Sea and Bay of Bengal. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट आते हैं, Which of the following country is known as sugar bowl of the world? Option R India, option B Cuba, option C Brazil and option D Japan. Friends question basically पूछा गया था कि इनमें से ऐसी कौन सी कंट्री है जिसको कि sugar bowl of the world बोला जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि Cuba is also known as sugar bowl of the world. Basically यहाँ पर इसके रिगार्डिंग कुछ और क्वेश्चन बन जाते हैं, जैसे कि अगर आपसे ये पूछा जाए किस कंट्री को लैंड ऑफ वाइट एलिफेंट बोला जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? थाईलैंड को। अगर हम बात करें कि लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस किसे बोला जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। अगर हम बात करें कि लैंड ऑफ राइजिंग सन किसको बोला जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? जापान।
अगर हम बात करें कि रोज़ पिंक सिटी किसको बोला जाता है तो आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर सिटी। अगर हम बात बात करें मैनचेस्टर ऑफ जापान किसे बोला जाता है तो आंसर क्या हो जाएगा? ओसाका। अगर हम बात करें कि बंगाल सौरो किस रिवर के नाम, किस रिवर को बोला जाता है तो आंसर क्या हो जाएगा? दामोदर रिवर। जितने भी फ्रेंड्स क्वेश्चन बताए ना आपको, ये सारे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं तो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हर एग्जाम में पूछा जाता है वो ये है कि किस कंट्री को लैंड ऑफ थंडर बोल्ट बोला जाता है, तो इसका जो आंसर है बेसिकली वो है भूटान। आप इसको याद रखिए, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लेते हैं, thirty eighth parallel separates option are North Korea and South Korea, option B East Germany and West Germany, option C China and Tibet and option D Asia and Europe. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, यानी कि thirty eighth parallel separate North Korea and South Korea. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली इंटरनेशनल बाउंड्री रिलेटेड और भी क्वेश्चन बन जाते हैं जो कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, तो हम अब उनकी बात कर लेते हैं। अगर आपसे ये पूछा जाए कि ऐसी कौन सी इंटरनेशनल बाउंड्री है जो कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान को सेपरेट करती है, उसका नाम क्या है, तो आंसर क्या हो जाएगा? ड्यूरंड लाइन। अगर हम बात करें इंडिया और चाइना की तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? मैकमोहन लाइन। अगर हम बात करें इंडिया और पाकिस्तान की तो आंसर क्या हो जाएगा? रेड क्लिफ लाइन। अगर हम बात करें फ्रांस और जर्मनी की तो आंसर क्या हो जाएगा? मैगडिनॉट लाइन। अगर हम बात करें जर्मनी और पोलैंड की तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑर्डर निसेसे लाइन। अगर हम बात करें यूएसए और कनाडा की कौन सी बाउंड्री है जिसको मतलब इंटरेस्ट कौन सा बाउंड्री को जो सेपरेट करते हैं कनाडा और यूएसए को, तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टी नाइन्थ पैरेलल। जितने भी आपको इंटरनेशनल बाउंड्री बताए ना फ्रेंड, ये सारे ही आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसको कहीं नोट या फिर ज़्यादा यूज कर लीजिएगा। नेक्स्ट लेते हैं, the largest island in Indian Ocean is option R Madagascar, option B Maldives, option C Sri Lanka and option D Sumatra. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, यानी कि Madagascar is largest island in Indian Ocean. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, how many Indian state share their boundary with Nepal country? Option are three, option B four, option C eight and option D five. Friends question basically पूछा गया था कि इंडिया की कितनी स्टेट हैं जो कि नेपाल कंट्री के साथ अपनी जो बॉर्डर है वो शेयर करती हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, यानी कि five state of India share their boundary with Nepal country. अगर उनसे नाम पूछे जाएं, क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछे जाते ही हैं, तो इनके नाम देख लेते हैं कौन कौन सी स्टेट है जो कि नेपाल कंट्री के साथ अपना बॉर्डर जो शेयर करती हैं। तो फर्स्ट है बिहार, दूसरी है यूपी, उत्तराखंड, सिक्किम एंड वेस्ट बंगाल। अगर हम बात करें फ्रेंड्स, अगर आपसे यहाँ पर और भी क्वेश्चन बन जाता है जो एग्जाम में पूछा जाता है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि ऐसी कौन सी स्टेट है इंडिया की जो बॉर्डर शेयर करती है किसके साथ, पाकिस्तान के साथ, तो आंसर क्या हो जाएगा? एक तो है जम्मू एंड कश्मीर यूटी, दूसरी है पंजाब स्टेट, राजस्थान, गुजरात, और लद्दाख यूटी। आप इसको भी याद रखिए, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि ऐसी कौन सी स्टेट है इंडिया की जो कि चाइना बॉर्डर, चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? लद्दाख यूटी, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश। आप इसको भी याद रखिए, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। एक और रह गया फ्रेंड्स, अगर हम बांग्लादेश की बात करें तो उसमें हो जाएगा वेस्ट बंगाल स्टेट, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा एंड असम। ये पांच स्टेट हैं फ्रेंड्स जो कि बॉर्डर शेयर करते हैं किसके साथ? बांग्लादेश कंट्री के साथ। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए, तो आप इनको नोट जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट आते हैं, Which are the following place in India is nearest to the Tropic of Cancer? Option R Aizawl, option B Rajkot, option C Kolkata and option D Imphal. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि Aizawl place in India is near nearest to Tropic of Cancer. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट आते हैं, What separate Daman and Diu? Option R Narmada river, option B Gulf of Khambhat, option C Gir hills and option D Tapti river. Answer is option B यानी कि Gulf of Khambhat separate Daman and Diu. Next question, Amarkantak plateau in the Maikal hills marks the origin of which river? Option R Gandak, option B Chambal, option C Narmada and option D Ghaggar. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि नर्मदा रिवर। फ्रेंड जो नर्मदा रिवर है ना, उसका ओरिजिन कहाँ से होता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? Amarkantak plateau in Maikal hills. और ये कहाँ पर है? तो आंसर क्या हो जाएगा? Madhya Pradesh state. Next question, which of the fall which of the river is also known as Brihat Ganga? Option are Godavari, option B Krishna, option C Mahanadi and option D Kaveri. Answer is option A यानी कि Godavari river is also known as Brihat Ganga. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड्स अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा है प्लीज़ वीडियो को लाइक और मिनी टेन फ्रेंड शेयर जरूर करेगा। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक पर ज्वाइन कर सकते हो as Brinder study IQ GK. Next आते हैं, Which are the following is an east flowing river of India, Indian peninsula? Option are Tapti, option B Narmada, option C Mahanadi and option D Periyar. Answer is option C यानी कि Mahanadi river is an east flowing river of Indian peninsula. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, in which month kharif crop are sown? Option are April, option B June, option C September and option D November. Answer is option B यानी कि in the month of June kharif crop are sown. Next question, the largest mica producing state in India is option R Jharkhand, option B Andhra Pradesh, option C Madhya Pradesh and option D Rajasthan. Answer is option B यानी कि Andhra Pradesh state of India is largest producer of mica. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट लेते हैं, which are the following dam is constructed across Krishna river? Option R Ukai dam, option B option B Krishna Raja Nagar dam, option C Srisailam dam and option D Mettur dam. Answer is option B C यानी कि Srisailam dam is constructed across Krishna river. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, which are the following is the largest tiger reserve in India? Option R Manas, option B Nagarjuna Srisailam, option B Pench, option C option D Corbett. Answer is option B यानी कि Nagarjuna Srisailam dam, Srisailam tiger reserve is the largest in India. Next question, the study of lake is called option R limnology, option B potamology, option C topology and option D hydrology. Answer option A यानी कि limnology is study of lake. Next question, Kullu valley is located among which are the following mountain range? Option A Ladakh and Pir Panjal, option B Lesser Himalaya and Shivalik, option C Dhauladhar and Pir Panjal and option D Ranjoti and Nanga Parbat. Answer is option C यानी कि Dhauladhar and Pir Panjal. Kullu valley is located in Dhauladhar and Pir Panjal mountain ranges. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट लेते हैं, what is the eastern most peak of Himalaya? Option R Namcha Barwa, option B Annapurna, option C Kanchenjunga and option D Mount Everest. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि Namcha Barwa is the eastern most peak of Himalaya. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड्स अगर आप ये पूछा जाए कि इंडिया का जो हाईएस्ट पीक है ना उसका नाम क्या है और वो किस स्टेट में है, तो आंसर क्या हो जाएगा? कंचनजंगा, जो कि हाईएस्ट पीक है इंडिया में, और ये कौन सी स्टेट में, तो आंसर क्या हो जाएगा? सिक्किम में। बेसिकली आपको कुछ बुक में क्या दे रखा होगा कि जो आपका के टू, जिसको हम गॉडविन ऑस्टन भी कहते हैं, वो हाईएस्ट पीक है इंडिया की, बट एक्चुअली जो गॉडविन ऑस्टन है ना वो लाई करता है लद्दाख मतलब पीओ के रीजन में, तो वो इंडिया में कंसिडर नहीं करा जाता ना, इसलिए जो कंचनजंगा है जो कि हाईएस्ट पीक है इंडिया में, ना कि K two. Next question, what is the another name of greater Himalayas? Option R Himadri, option B Sahyadri, option C Assam Himalaya and option D Shivalik. Answer is option A यानी कि Himadri is another name of greater Himalaya. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, lake Loktak is situated in which state? Option R Madhya Pradesh, option B Manipur, option C Meghalaya and option D Himachal Pradesh. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि Manipur state. Lake Loktak lake is located in Meghalaya, sorry Manipur state. Next question, the highest mountain peak of peninsular India is option R Anamudi, option B Doddabetta, option C Mahendragiri and option D Nilgiri. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि Anamudi, Anamudi is the highest mountain peak of peninsular India.
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट आते हैं the composition of laterite soil in higher area is option alkaline, option B saline, option C acidic and option D balance. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि acidic. The composition of laterite soil in higher area is acidic. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट आते हैं Baltoro glacier is located in option R Karakoram mountain range, option B Pamir mountain, option C Shivaliks and option D Alps. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि Karakoram mountain range. Baltoro glacier is located in Karakoram mountain range. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट आते हैं the driest part of the India is western Rajasthan, option B Jammu and Kashmir, option C Gujarat and option D Madhya Pradesh. Answer is option A यानी कि western Rajasthan is the driest part of India. Next question, the climate of India is option R equatorial, option B monsoonal, option C Mediterranean and option D continental. Answer is option B यानी कि tropical monsoonal is a climate of India. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं which is the longest river of peninsular India? Option R Krishna, option B Kaveri, option C Narmada and option D Godavari. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि Godavari is the longest river of peninsular India. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं the fertile land between two rivers is called option R drainage basin, option B watershed, option C doab and option D low land और तारेन। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कि doab. The fertile land between two river, answer is option C यानी कि दोआब। फ्रेंड जो उपजाऊ भूमि होती है ना दो रिवर्स के बीच में यहाँ पर, तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा? दोआब। Next question, which are the following river originate out of India? Option R Brahmaputra, option B Beas, option C Ravi and option D Jhelum. Answer is option A यानी कि Brahmaputra river originate out of India. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो फिर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लिया ब्रह्मपुत्र डिस्कस कर लेते हैं ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में। The Brahmaputra river originate from the Mount Kailash in the northern Himalaya range and it is the third largest river in the world and it is it is also known by Zalu Sangpo and in Tibet and it take U turn at Namcha Barwa and enters the India. And अगर आपसे ये पूछा जाए कि ये मतलब जब नमचा बरवा यू टर्न लेती है तो ये किस स्टेट के थ्रू इंडिया में एंटर करती है, तो आंसर क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश स्टेट। जितनी भी इन्फॉर्मेशन बताई आपको फ्रेंड्स, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट लेते हैं where do river Bhagirathi and Alaknanda meet? Option R Karnaprayag, option B Devprayag, option C Rudraprayag and option D Gangotri. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि Devprayag where Bhagirathi and Alaknanda meet together. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड्स अगर आपसे ये पूछा जाए कि जहाँ पर धौली गंगा और अलकनंदा आपस में मिलती हैं उसको हम क्या बोलेंगे, तो आंसर क्या हो जाएगा? विष्णु प्रयाग। अगर हम बात करें अलकनंदा और पिंदार पिंदार यहाँ पे मीट करती हैं आपस में, तो उसको हम बोलते हैं करण, कर्णप्रयाग। अगर हम बात करें नंदकनी और अलकनंदा की मीटिंग पॉइंट हम क्या बोलेंगे, तो आंसर क्या हो जाएगा? नंदा प्रयाग। जितने भी पॉइंट्स बताए आपको ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट होते हैं, which river is also known as open sewer in India? Option are Ganga, option B Yamuna, option C Narmada and option D both A and B. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि both A and B is known as open sewer. हालांकि फ्रेंड्स कुछ बुक्स में आपको सिर्फ जमुना ही दे रखा होगा, बट आप देख लेना एक बार करेक्ट करके, बट मेरे अकॉर्डिंग ये दोनों ही रिवर ऐसी इनको ओपन सीवर बोला जाता है इंडिया में। Next question, which are the following river does not form any delta? Option are Ganga, option B Godavari, option C Mahanadi and option D Tapti. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि Tapti river does not form any delta. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड्स अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा है प्लीज़ वीडियो को लाइक और मिनिमम टेन फ्रेंड शेयर जरूर करिएगा। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक ज्वाइन कर सकते हो as Brinder study IQ GK. Friends आपके लिए मैंने ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट डाल रखा है जीके से रिलेटेड, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल है। तो फ्रेंड्स सारी वीडियोस आप एग्जाम से पहले ज़रूर देख लेना और आप फ्रेंड्स चैनल की प्ले लिस्ट जरूर चेक कर लेना। आपके लिए मैंने ऑलरेडी बहुत सारी सीरीज जो हम स्टार्ट कर रखी हैं, जैसे कि इन्वायरमेंटल साइंस की सीरीज़ है, साइंस जी की सीरीज, geography gk की सीरीज़ है, साइंस जीके की भी सीरीज़ डाल रखी है मैंने। तो भी जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं मैंने आपके लिए ऑलरेडी डाल रखी हैं, तो आप उनको जाकर एक बार ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट लेते हैं, the cyclone name Amphan is a name given by which country? Option are Thailand, option B Bhutan, option C Nepal and option D Sri Lanka. Answer is option A यानी कि Thailand give the name Amphan to a cyclone. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट होते हैं, what is the name of India's largest butterfly? Option are lesser grass blue, option B silver birdwing, option C golden birdwing and option D common egg fly. Answer option C यानी कि golden birdwing is India's largest butterfly. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो इंडिया की स्मॉलेस्ट बटरफ्लाई है ना वो कौन सी है, इसका जो आंसर है आपने मुझे कमेंट बॉक्स ज़रूर बताना है। नेक्स्ट लेते हैं, Kurnool national park is located in which state? Option are Uttarakhand, option B Punjab, option C Haryana and option D Andhra Pradesh. Answer is option D यानी कि Andhra Pradesh state. Kurnool national park कहाँ पर है, तो आंसर क्या हो जाएगा? Andhra Pradesh state. Next question, Hilsa is the national fish of which country? Option are Pakistan, option B India, option C Bhutan and option D Bangladesh. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि बांग्लादेश। हिल्सा जो फ्रेंड नेशनल फिश है वो किस कंट्री का है, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि Bangladesh country. Next question, Ratle hydro power project is in which state और UT of India? Option Ladakh, option B Jammu and Kashmir, option C Punjab and option D Tamil Nadu. Answer is option B यानी कि Jammu and Kashmir. Ratle hydro power project is in which state और यूटी, तो आंसर क्या हो जाएगा? Jammu and Kashmir UT. District पूछा तो आंसर क्या हो जाएगा? Kishtwar district. Next question, Simlipal tiger reserve in which state और UT? Option R Odisha, option B Tamil Nadu, option Andhra Pradesh and option D Chhattisgarh. Answer is option A यानी कि ओडिशा स्टेट। फिर जो सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है किस स्टेट में, तो आंसर क्या हो जाएगा? Odisha state. Next question, the light coming from the star gives the idea of their option R temperature, option B sorry option R option A size, option B temperature, option C mass and option D rotational speed. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि temperature. The light coming from the star gives the idea of their their तो आंसर क्या हो जाएगा? टेम्परेचर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। बेसिकली अगर आप अगर हम बात करें, अगर स्टार का कलर ब्लू कलर होगा ना तो मतलब उसका मैक्सिमम टेम्परेचर है, अगर रेड होगा तो सबसे मिनिमम होगा। Next question, the outermost layer of the sun is called option R convection zone, option B photosphere, option C chromosphere and option D corona. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि the outermost layer of the sun is called corona. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो फ्रेंड जो भी एक क्वेश्चन बेसिकली यहाँ पर और बन जाता है जो कि the glowing surface of the sun which we can see it called as, तो आंसर क्या हो जाएगा? फोटोस्फीयर। और फ्रेंड जो कोरोना लेयर है ना सन की, वो कब विजिबल होती है? ओनली ड्यूरिंग एक्लिप्सेस। आप इसको भी याद रखिए, ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, कई बार पूछे भी गए हैं। नेक्स्ट आते हैं, Nereid is moon of which planet? Options are Neptune, option B Venus, option C Uranus and option D Jupiter. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि नेपच्यून प्लेनेट। जो नेरेड है वो किस प्लेनेट का मून है? तो आंसर क्या हो जाएगा? नेपच्यून का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो ट्रिटन है T R I T O N वो किस प्लेनेट का मून है, तो आंसर क्या हो जाएगा? नेपच्यून का। आप इसको भी याद रखिए, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। बेसिकली यहाँ पर कुछ और क्वेश्चन बन जाते हैं जो आपके एग्जाम में आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि ऐसा कौन सा प्लेनेट है जिसके पास सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ सैटेलाइट्स हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? सैटर्न। अगर आपसे ये पूछा जाए कि हमारे पूरे सोलर सिस्टम स्मॉलेस्ट सैटेलाइट उसका नाम क्या है, तो आंसर क्या हो जाएगा? डिमोस। लार्जेस्ट कौन सी या बिगेस्ट कौन सी, तो आंसर क्या हो जाएगा? गाइनामेड। अगर आपसे ये पूछा जाए कि किस प्लेनेट को मॉर्निंग और इवनिंग स्टार बोला जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? वीनस। ब्लू प्लेनेट किसको बोला जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? अर्थ। ग्रीन प्लेनेट किसको बोला जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? यूरेनियस। हॉटेस्ट प्लेनेट कौन सा है, तो आंसर क्या हो जाएगा? वीनस। कोल्डेस्ट कौन सा है, तो आंसर क्या हो जाएगा? नेपच्यून। ब्राइटेस्ट स्टार कौन आफ्टर सन, तो आंसर क्या है? साइरस। ब्राइटेस्ट प्लेनेट कौन सा है, तो आंसर क्या हो जाएगा? Venus. Nearest planet to sun is, nearest planet to earth is, तो आंसर क्या हो जाएगा? वीनस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे ही जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है।
आप इनको नोट ज़रूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट लेते हैं, which is the smallest satellite in our solar system. इसका आंसर मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि डिमोस इज स्मॉलेस्ट सैटेलाइट और Ganymede is the largest satellite in our solar system. अगर आपसे ये पूछा है कि जो ट्रिटन और यूरोपा है ना, ये किस प्लेनेट के मून है, तो आपने इसका जो आंसर है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। Next question, asteroid lies between which two planets? Options are Venus and Mars, option B Mars and Earth, option C Mars and Jupiter and option Jupiter and Uranus. Answer is option C यानी कि Mars and Jupiter. Asteroid lies between Mars and Jupiter planet. Next question, Foucault pendulum is used for option A to demonstrate Earth rotation, option B to demonstrate Earth revolution, option C both A and B and option none of these. Answer is option A यानी कि to demonstrate Earth rotation. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। Next question, longest day in southern hemisphere is on which date? Options are December 22, option B June 21st, option C March 21 and option D September 23. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी कि longest day in southern hemisphere is, तो आंसर क्या हो जाएगा? सितंबर 23। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट लेते हैं, which are the following soil is most suitable for growing cotton crop? Option are alluvial soil, option black soil, option C laterite soil and option D peaty and marshy soil. Answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी कि black soil is most suitable for growing cotton crop. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बेसिकली यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है, इसका आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स जरूर बताना है। क्वेश्चन ये है कि आपको ये बताना है जो ब्रिक्स होते हैं, ईंटें, वो किस मिट्टी के बनी होते हैं, इसका जो आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स जरूर बताना है। लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, what is the name of the India first national park? Option are Hailey या फिर Corbett national park, option B Kaziranga national park, option C Jaldapara national park and option D Dachigam national park. Answer is option A यानी कि हेली नेशनल पार्क या फिर Corbett national park is India first national park. Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो फ्रेंड ये 50 प्लस क्वेश्चन थे geography gk के। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक और मिनिमम टाइम पर शेयर जरूर करें। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक ज्वाइन कर सकते हो एज Brinder Study IQ GK। और फ्रेंड्स हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो अपडेट जल्दी जल्दी मिल जाए। Thank you so much and wish you all the best for upcoming exam. Thank you so much.